काल भेरव आज आपको एक नई वीडियो सीरीज में मैं अपने एक साधना काल की बेताल साधना की अनभव आपके साधा करने का मन बनाया तो इस वीडियो में कई वर्ष पहले एक कपालिक मारे गुरुजी थे और बहुत उग्र जाते थे बहुत बत्तमीजी से बात करते थे अधिक तर लोग उनके चेले उनको भारी रूप से ही देखके भाग जाते थे छोड़ फोड़ दे लेकिन इस बैब मैंने उनको देखा कि उनको गाली देते हुए भी फेतर उनकी आखों में कुछ ऐसा परिक्षण का चमक रहती थी कि उससे माज़ भान हुआ कि ये बाहर कुछ और हैं बाहर भले ही कितने कठोर हूं के जही परिक्षा ले रहे हूँ चाहे तिना ही गाली के लोज पर रहे हूं लेकिन अंदर से यह जांचते परकते रहते हैं, देखते रहते हैं हर चीजों को, इसी प्रकार से मारते, डाटते, जांचते परकते सादकों को आगे लिजा रहे हैं, उनके बहुत ज़्यादा सादक नहीं थे, कारण यह था कि इनके परिक्षाएं बहुत कठिन थे, और मैं भी जब गया तो मैं भी कई दिमें तक उनका प्रतीक्षा करता रहा दूर बैठे बैठे पत्थर उठा उठागे माटते थे गाली देते थे डर लगता था कि पतने गुस्ता हो जाएंगे तो मैं लेना नहीं क्या पता फिर मैं प्रयास रत रहा और एक दिवर्श जब मैं उनके पास और निकट आने का प्रयास कर रहा था तो देखा वो नदी किनारे सुखे पेड़ की ओट लेके विप्रीत दिशाओं देख रहे हैं तो मैं शायद थोड़ा सा निकट आ सकता हूं उनके तो मैंने धीरे-धीरे कदम डढ़ाए और अचानक से शायद दूरी दस कदम या पंदरा कदम रह गए होगी वह पल्टे और वहीं सोना में उठा के पत्था भाएक के मालना शुरू करा और गाली देना शुरू करा मैं वहीं बैड़िया चुप चाप तो वह शान्त हो गया ये कई दिनों के बालत के ऐसा मौका मुझे मिला कि कोई नहीं था और तो मैं वहाँ पे उनके दस-पंदरा कदम बीस कदम करीब पहुंच चुका था लगने देते थे एक कपर था उसी महीं खाते थे कपर ही उनकी जिंदिगे थी और कुछ नहीं था बाकि जो शुष आते थे चले जाते थे कुछ दिन रहते थे तो मैंने जब महां पे जुक के बैड़ गया वहां पे उनके पत्थरबाजी से रुखने के करन वो शाम का समय रहां वो डोली थी हलका हलका नारंगी प्रकाश आतास भी एक छितिज में दिखरा हुआ था हलकी से मुझे नीम से लगी और मैं लेट गया शायद नीम थी या ध्यान के अबस्ता थी मुझे ग्यात नहीं है और उन्ने मेरे तियान के नहीं दिया मुझे नहीं पता outta मुझे नहीं पता मुझे यह वी नहीं पता थोड़ी दिर में मुझे यह साभास हुआ गाल ह Alexandria भूंस दहान-थी कर रहे थे और बस मैंने उनके पेर पकड़ लिये मैंने का प्रभू अब तो आप आगे चाहे जिसी भी उद्देश्चे से आए अब तो आप आगे अब तो मैं नहीं छोड़ूँगा तो भूब भी ठाहा के लगा लगा के हजने लगे जल तुम्हें पाही लिए तुम्हें और उनने पहुचा मुझे और बहुत कुछ खाने के लिए जो उनके पास लोग रख जाते थे इसे दो दर अग्ये या कुछ मदिरा रख गए या कुछ फॉल फूरूट रख गए कुछ भी जगए वहां के से उनने मुझे उठा के कुछ दिया खाने के लिए तो मैं कुछ गटी है मेरे साथ जिसको मैं कई लोगों साथ साजा करना चाहा लेकिन उनकी इक्षमता नहीं थी शायद या उनकी साथ अपना अन्भाव नहीं रहा तो उसको नहीं समझ पाए हूँ बैटे रहे हैं उन्हें कहा कि मैं तुम्हें कुछ साथ नहीं करा हूँगा उससे पहले दिक्षा तुम्हें देता हूँ दिक्षा का मंतर देता हूँ उसको जाब करना शुरू करो एक कई दिनों की कटेन परिक्षाओं के बाद इतने सारे पत्थर खाने के बाद गाली खा जा रहा है कैसे शब्द निकल रहे हैं क्या सूज रहा हैं सब उनको पता था क्योंकि मैं तो बूलता ही वैसे बहुत कम था तो जन अगले दिन सुबह चार बजे के आसपास का समय था नदी की नारा था तो उन्होंने अपना कुछ जो भी कपाली क्रियां होती ही करना शिरू करा मैं बैठा गुए था मुझे नदी में नहा के आना था मैं नदी में नहाने गया ठंड थी खलकी और निर्बस्तर होके महां अगनी के समक्ष मुझे बैठा ला गया उनकी मुंत्र गुद्वधाट चलू थी बहुत सारी शक्तियों का आकुरूश मुझे देख रहता हूँ पर जो पेड़ था पेड़ के पास कितनी शक्तिया थी इनके पास कितनी शक्तिया हैं और सब जैसे खाने को तैयार बूचने को तैयार एक पल मुझे लगा कि शायद कहीं मेरी बली तो नहीं दे रहे हैं कि यह कुछ यह मानता है कि शुद्ध जो आत्मा है उनकी बली बहुत सारी सिद्धियों को देने के लिए लाबदायक होती है तंत्र के कुछ विधाओं में नहीं उस बात को मैंने जाने दिया कि जो होगा देखा जाएगा अब जब के ही आए हैं और जब वो देश्य बड़ा है तो यह चोटी-चोटी चीज़ें शरीर की मिरत्यू या एक जनम के मिरत्यू दस जनमों की यत्रा क्या फ्रेक पड़ता हैं जब ख्षंक है तो हम सौसाल जी लेते हैं हमें लगता है हम बहुत बड़ा काम कर दिया सौसाल लेकिन आरिक चेतना इतनी स्प्रेड हो जाती है तो आप देखते हैं अपने सारे जनमों को एक सेकंड के अंदर एक मिनिट के अंदर सारे जनमों को खती है उस लोग को anticipating बलबला है बोलबला ऐसा नहीं है और दोसरा है जब आप उसको देक पाते हैं दृष्टी और ऐस घ्ञां से एक fraction of seconds में घटता देखते हैं, बनता तूटता देखते हैं, तो आपको भान होता है, तब आपको ग्यान होता है, तो आपको बोर्द होता है कि ये, बोल बुलाई है, शनिक है, इतना आप छोड़ के जब चलता था, तो फिर ये अपनी बली दिलवाना को बहुत बड़ी बात मंतर थे, और चारों तरफ चील कवगों की आवाजें, उधर दूसरी तरफ से आजीब जीब आवजें जानवरों की, फिर अचानक से पानी में कुछ हल्चल हो जाना, कुछ ऐसा लगे नीचे से निकला और उपर से अंदर गया, पानी भी वहां कर जो था, ठंड़ा था, औ जहां में बैटा था, वहां रेख थी उस समय, बड़े-बड़े पत्था थे, छोटी-छोटे पत्थर थे, कुछ नुकीले थे, कुछ गोल थे, वहीं पर ही उनका चारने लगा तार तीवर खूता चला गया, और अचानक से उन्होंने, मेरी तरफ देखा, और कहा, उनके ग अनका खाली है, किसको दीक्षा दू, कहां गया तू, क्यों है तू, ऐसे करके उनकी बड़ी प्रेभंगुसी भाषा थी, बड़ी अउगर टाइप भाषा थी, बिल्कुल ना समझ में आने वाली, कोई अगर समाने में बड़े खूली में तंत्र की रात 24 मार्च को आपके उपर किये हुए टोने टोटके भूत प्रेत तंत्र बाधा, शत्रु बाधा या भाग्य और व्यापार बंधन को उग्र शम्षान, भैरव हवन के द्वारा खोल के सद्गुरु देवजी द्वारा भगवान भैरव दीक्षा संसकार किया जाएगा, इसमें सभी पीडित आ आश्रम लखनाओं के नंबर पर संपर्क करें। तुम इस चलाचर जगत में लिल हो चुक्यों। तो मुझे भान हुआ ओ अनभवों का जब मेरे साथ कुर्व में बहुत गहरे ध्यान में और बहुत गहरी तंतर की साधनाओं में जब इक्दम गायब था में समास से कटा उगवा था बिलकुल, किसी को पता ही नहीं था मेर अपनी साधनाओं को आगे बढ़ा रहा था है। उस समय जो मेरे अपने अनभव थे जो अब मेरे नहीं रहे थे। उससे मुझे इंटरकनेक्टिविटी होती मुझे दिखी हूँ। यह तो वही चीज बता रहे हैं जो मेरे साथ हो चुका है। मैं अभी इस वीडियो भी तो नहीं बता सकता हूँ। लेकिन ऐसी बहुत गहरी चीज होना बता लुझे कि ऐसा हुआ है तमारे साथ और तुम जहां क्यों आए हो मैं तुम्हें क्या करा हूँ। कौन सा मंतर दूँ। यह तो मेरा प्रोसेस ही दिख्षा देने का बेकार है क्योंकि अगर कोई हो तो हम उसकी आत्मोन दिखे हैं हम उसको मंतर दे सकते हैं उसको भीज मंतर दे सकते हैं हम उसको आगे गुर मंतर दे सकते हैं उनने साथ मना कर दिया कि मैं क्या दूँ तुम तो ऐसे ही सिद्ध हो वैसे ही मुट तो क्या करोगो तुम तो मैंने कहा मैं कुछ करने या कुछ ऐसे नहीं आया, मैं तो बस एक भाव में बहता हुआ आया आपकी तरफ, मुझे खुद नहीं पता था, और आपने जो आज बता है, यह मैं बहुत वर्शों से, बहुत सारे लोगों के साथ बैट बैट के इसको जानने का प्रयास किया, लेकिन सब लोगो मुझे ुदिस्ट्रैक्ट किया कि वह उनribly को पता हे नहीं थी, उनका अनभां इनहीं था कि यह घ्रीit से अलग होने का अनभाव क्या होता है, उनको पता है कि यह हो गया, उनको पता है, कि मैं चिंदा भी और मर भी गया हूँ, जो इसका वहान प्रफंव प्रथम पता च दोनों ने वही सेम चीज वरिफाइ करी, तब उसके पश्चात मैने इसको स्विकार किया, कि मेरी जो बहुए थे उस समय, वास्तवित्ता में एक अलब रोता था, उसको सिध्गरते थे, उख्या अंशर भी मैंने अब सिखार कि मैं अगर आया हूं तो आप मुझे कोई तो ए अगर आप जो मुझे देंगी, वह तो तो तुम करी ही लोगे, मैं तुम्हें जो दूँ चाहना दूँ, उससर अगर कुछ बूल भी दोगो तो मंत्र बनना शुरू हो जाएगा, उसमें पिसे हो जानी शुरू हो जाएगी, खर उस बातों के मैंने बाद में परहुए जगहों पर, जो उनकी बात हैं, उनका आशिवयात सजव मेरे साथ है, अनीफ है, तभी भी मैं आज भी अकर उनको सर्फ भर से याद भी कर लेता हूं, तो उनकी जतनी भी आकरामक शक्तिया हैं, वो सब मेरे सामने प्रत्यक्षों के मारण के लिए, किसी को समाप्त करने के कि लिए, कुछ भी खतम करने के लिए, समाप्त करने के लिए, आकरोश में आते हैं, यानों से लबालब खड़े हो जाती हैं, तो यूगि शुरू से मेरा ये वशी करना, ये सम्ना होन, ये आकरेशना, ये इन सम्ने मेरा कोहीं इंट्रेस्ट नहीं रहा, बहुत सारी मेरे आपका अगर इस्ट, जिसको बलाएगा, आप्क किसमी रखेगा, जिसको नहीं बलाएगा, आप दुनिया से क्या मतलब, ये लोग समझते ही हम, ये जोनी मेरा शुरू से ही सिर्फ एकी टोप इक रहा है, स Materialiques toutesla, से मेरा करें, सुरू से ही सोध इसको मैं अपने गुरूरों के पूरी वीडियो सीरी बना रहा हूं उसमें दिखाऊंगा। जितने मारे गुरू रहे हैं सबका मैंने सिस्टम सीखा है मैंने मारान कही एक्सपरटाइज करा है। मुहां तो जो हीष्ट है वो खब खब करेगा ना जिसको अपने पास बुलाना बुलाएगा। मुझे बेताल की मंत्र दिये लगवक्त आदे पन्ने का मंत्र था बहुत बड़ा मंत्र था उन्होंने कहा कि आप इसको पहले नहीं मेरे समक्ष कि ग्यारा बार पढ़िए और उसके बाद आप चले जाएं नदी के उस ओर जब नदी के उस ओर मैं जया तो कुछ नहीं था वहां पर ठाने के बीए कुछ नहीं था पानी तो खर नदी कब ही रा था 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 वही चल जाता है लेकिन कुछ था यह वेस्टरों ने कहा कि उठा के फैंक दो थोड़ा सा यह वेस्टर रहता था मेरे पास उस समय तो मैं एक पीरिड तेशा सा था उसकी होते हैं उनकी क्या परिक्षाएं होती हैं वो क्या देख रहे होते हैं साधक में कितना समर्पण देखते हैं और पूरे जीवन में तो मैं अपनी तुलवाते ही आया हूं कि समर्पित ही होना एक मात्र देश है और उसी के माध्यम से ही अपने आपको मारते मारते ही मैंने य नहीं होता है कि परस्ति वर्ष आप समर्पित हो गए समर्पित होना है कि किसी भी परस्ति में हो आप समर्पित हो गुद्धिक अप्रियों करते हैं समर्पड में भी उस समर्पड नहीं है फिर मैं आपको शीज़ ले लिए आता हूं मैं इस युवापों में था कि कब से शुरू करूं क्या करूं उन्होंने कुछ बताए नहीं ना मुझे किस माला से करना हूं उन्हें का करूज तो मैंने फिर करना शुरू कर गिया बिना महला के सुचा बैठा रता नदी के नारे रता रता दूर जो है नदी की उस तरफ बहुत छोटे से हमारे जो कपाले गुरू जी थी भूँ देखते थे उधर से हाथ लाके इशारा भी करते थे कभी कबार रात में कभी कबार्ट जब अगनी चलती थी वहाँ पर मैं देखता था कि वो कोई आता है मिलने के लिए कोई बलियां मी चल रही हैं बहुत सारा कार होते था वहाँ पर वो अपने कुट की साद्नाओं में भी रहते थे उनके शिश भी रातरी में आते थे ऐसे ही करते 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 अलगलग अनभव हुए उड़िताली की साथना में जिस पेड़ पे मैं इत्फाक से टेक लगा कर बैठा था मुझे ग्यात हुआ कि बाद में ग्यात हुआ कि हमारे जी गुरू जी थे कपाली गुरू ने पहले ही मुझे इनितेशित करा था कि तुम उसी के नीचे बैठोगे लेकिन शायद मैं उस सुनने में कुछ कमी रह गई थी तो चाहे ना चाहे मैं उसी पेड़ के नीचे ही ओट लगा के बैठा उसका कारण ये था और उन्दी के उस तरब प्रतम दिन जब मैंने जाप करा मैं रातरी में शायद 11 बजे का समय रहा होगा 11 बजे करना शुरू करा तो मंत्र इतना तीवर मंत्र था इतना उड़ जावान था जैसे ही मैंने करना शुरू करा एक घंटे के भीतर भीतर वहाँ ये सारी शक्यां जागरत हो और जिस पीड़ पे मैं ओट लगा के बैठा हुआ जाब कर रहा था वो पीड़ बहुत तीजे सहलने लगा ऐसा लग रहा है असंग के हाथ ही उस पीड़ पे चड़गे हिला रही है उसको इतना कमपन हो रहा था और क्योंकि साधना है तो साधना में कभी हिलना नहीं कभी देखना नहीं कभी उठना नहीं ये मेरे पुराने नियम रहा है जो पुराने जब सिद्ध गुरू ने समझाय रहा है कि भाई कामर सिद्धी रहेगी गरतन मत जुकाना इदर इदर मत देखना उजलिक मत बचाना उठने नहीं जाय जोबी हो जाए यह समझे नहीं को बहुत सुनों से बाली काल से फॉले पर तब लोगा रहा था यह पता था मुझे नहीं उठा लग नहीं उठते हैं तो आपकी परिक्षाएं और तीवर हो जाती है तो प्रतम जाने जब इस तरह के अंदर हुए तो मैं समझ गया कि उन्होंने किसी उद्धि से हैं जी यह बूला है कि तुम सिध्ध हो उसके बाद जीए बिताली साधना है इनको पता ही कि मैंने करें उसके बाइड भी जगड़ते रहें कोई पावरफुल चीजी होगी मेरे स्थर की होगी ऐसी दो तीन चार दिन बी थे कोई चोटे मुटे जो भी अंगभ हो रहते वो होते रहे नवाँ दसवादिन रहा होगा, आठवा नवाँ दसवादिन अचानक से जिस स्थान पर मैं बैठा था उस अस्थान के आसपास चारो तरफ आग लग गई मुझे नहीं पता कैसे लगी लेकिन वहाँ पर आग लग लग गई और आग लग गई तो चारो तरफ से आज मेरे तरफ खिचती भी आ रही थी दुम्हें उसे दिख लिख लिए थी वो बैसे भी दाएं से दाएं से चारों तरफ से और उधर हमारी गुरुदे अगने लगा के कुछ हवन इत्यादी कर रहे थे और वहां से वो आवार जगा रहे थे शायद उनको ये लगा हो कि कहीं है जलना जाये कहीं, भागना जाये, गुर्विन को लगाओ, लेकिन मैं नहीं उठा वहां से, यूकि मेरे जित ऐसी ती कि मैं उठूंडा ही नहीं, इसी को संकल बहले पोलते हैं, इसी सही तप आपका जनरेट होता है अंदर, और इसी तप सही आपकी सद्धियां जाल रत होती ह और से जंगली जानूर भी इस तरफ आने लगे, जैसे हिरा निक्तियादी को मैंने देखा, एक साथ मेरे बगर से सरसर आता हुए निकला, स्रीव मैंने देखा कि अगर अगनी है तो ठीक है, बाई जलोगा तो जलोगा, करते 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 करते, बिरियांके बंद हुई और सब शान्त हो गया, बहुत दूश जली नहीं पाया, मेरे निकट आने से पहले ही सब शान्त हो गया, इसी को ही आपकी साधना का बल बोलते हैं, इसी को ही आपकी तपस्या बोलते हैं, इसी को ही इस्ट का बल बोलते हैं, हमारे तो पूरवज सभी भैर और काली के पास सक रह प्रश्चान देखें कि यहां कि संतान है यह जो है उन्हें कहीं उपासक उन्हें कहीं भूप्ते दिगड़ हैं उन्हें कहीं सीवत हैं वह देखता है कौन सही है कौन गलत है और परिक्षा बहत कटिंग परिक्षा लेता है अब करने हैं कट्रा निकाल देगा से उड़ी उसको धन्यवाद देते हुए मैं अपने जाब को आगे कंटिनू रखा आगले दिन अचानक से पेड गिर गिया जिस पेड में उट लगाकर बैठता था और वास्तरी तमें गिर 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 गिया 12 बते अचानक से चर मराता हुआ गिर गिर गिया और मुझे अज़ीब से लGUा कि इस स्थान पे अगर बैताल है तो इस पे यह क्यों ऐसा हुआ साथ ही साथ मैं जानता था कि मेरी गुरु पर इक्षा ले रहा है मेरा ईश्ट पर इक्षा ले रहा है वा यताल पर इक्षा लिखा लिए मैं कुछ नहीं हुआ मैं चुप चाप अपनी साधना करता रहा और उस रात्री को बेताल के एक गण ने मेरे को सामने प्रत्यक्ष दर्शन दिया और भाहुत भाया भाहुत खतरनाग भाहुत खुंखार जैसे मुझे मार के खा जाएगा अभी इस परकार से लेकिं मैंने स्शकों कोधीं कि भाहें तो कभी था नहीं है कि मेरे को सर पर रख के काट देगा एक इकी पैर में Lekan कुछ hard नहीं हो जैसे जैसे मेरे पास आया तो दो घठ्नाए एक साथ हुई और दुमें घठ्नाएं ही व्यास्तवी ग्रूप में थे सुर्ष अध्यान ही कर डहा हूं जिए व्यास्तवी ग्रूप ती उस पेड़ों से जैसे जैसे जमिन दक्ति थी उसमें कंपनी बहुत तीवर होता था जैसे बहां से उजग तेगी से में तरफ चोट मार रही है और दूसरी घटमा यह हुई कि जैसे उसका श्री बहुत बढ़ा था बहुत भायानक काकार था तो जैसे जैसे वो मेरे पास आता जाए तो दो घटमा एक साथ हुआ और जब मेरे समिफ आया तो अकार लगभग सावान ने था लगभग बराबर था और तो बैठा मेरे घटमा के पास तो उसका गुठमा ने किसे टश को रहा था रहा था हाथ में उसने एक अजीब प्रकार का जीव वखड़ा हुआ था और गो प्रकार हुआ पूआ वह बिल्ली पर नहीं था, वह अर्जी बितर रहा किसी शायद दूसरे लोग का कुई शायद नीचे से पताल से वो लेकि आया था, उसने कहा कि हम सब तुम्हारी साधना से प्रसंद हैं और हम चाहते हैं कि तुम्हारी साधना में जो बिताल हैं वो समक्षा हैं मैंने उनको बोला कि अभी तो मेरी साधना चल रही, अभी तो मुझे गुरू ने बोला भी नहीं है, और मेरी गुरू तरफ ताकता है, इतने में मेरे गुरू की आवाज आती है, ठीक सामने मेरे गुरू आ जाता है, ठीक सामने अचानक से, और कहता है, देदे, देदे अपन तो देदे अपना ही है, तो मैंने फिर वो पकला और सिर्फ जमीन पर रखती है, मैंने का अगर महाराज को भग लेना तो यह लीजे, अई तने में सब शांत हो गया, वहाँ पे वो गड़ भी नहीं था, फिर बली भी नहीं थी, कुछ भी नहीं था, और शांत हो गया, और एक अनुबह होने लगे, कभी इस्तरियां आये, कभी उनकी सहचरियां आये, कभी कुछ आये, कभी कुछ आये, भूत प्रेते धेर सारे आते रहे बार-बार, दराने के लिए, उठाने के लिए, भगाने के लिए, लालज देते थे बहुत सारा, यह सिद्धियां, वो सिद्धि लगवक चालिस दिन, तालिस दिन करीब ये जाप पूर्ण करें एक तालिस दिन करीब होने के बाद असानक से रातरी में बारा एक बिजे जैसे बहुत भड़िया मदरा के सुगंद, बहुत अच्छी मदरा के सुगंद दूंग से ऐसा लग रहा जैसे रेंगती हुई हावाने सरफती हुई लोड़ नासा पुटों को चुरहे हैं चारों तरफ नहीं खाइली हुई थे, कहीं बस इलिक हलकी सी जैसे डोड़ी कर मेरे लिए भेजी जा रही है जब मेरे नासा पुटों में पड़ रही थी तो अचानक से मेरे जीब से, मेरे मुख से, मुझे ये महसूस हुआ कि कुछ लार जैसे टबग रहा है समक्ष अचानक से एक बड़ी विशाल आकरती, बहुर विशाल आकरती बहुर विशाल जिसको आप सोच नहीं सकते हैं, जहां आप दृष्टी नहीं ले जा सकते हैं, वो तो दो नहीं विशाल है, मैं देखे नहीं पा रहा था और देखने के प्रयास करा तो, मुझे खुटना भी नहीं देख रहा था इपने तक का हिसा भी नहीं दिख रहा था। तो मैं समझ गया कि इस बहुत बशाल शक्ती बहुत बड़ी शक्ती है। मैंने उनके चर्णों को छुआ। और जैसे ही चर्णों को छुआ वैसे ही मैं इस लोग से निकलकर किसी दूसरी लोग में चला गया। और जैसे एक छोटा थोटे भाई को कोई बाई भाई अपने साथ ले जाता है फिर आता है वैसे उन्होंने मुझे अस लोग के दर्शन कराए विचुत्र लोग कोई स्वर्व नहीं कोई निजट नहीं कोई पाताल नहीं कुछ नहीं वो अजीब लोग था जहां पर सभी लोगों की जो हइट थी वो इतनी ज्यादा थी इतनी ज्यादा थी कि शाय। उनको नहीं देख सकता है इतने करीब से तो नहीं देख सकता है और शेंद सारी जगाओं के दर्शन कराएं वहाँ पर, कौन समंदिर कहां पर है, शिवजी का नंदिर कहां पर है, और शिवजी का जो भयानक खुरूप है, भैरव, जिनकी उपासने में सभी लिपते थे, ढोले नगाड़े बज रहे थी, और विशित्र ढोली ये, जो प्रत्वी पर आजाएं, इतने भायानक खुरूप है, और जो उन्हों ने वहाँ पर हैरेव के मंदिर का स्वरूप मुझे दिखाया, विचत्र, अकल्पने, संदर, आप उसको अगर कल्पना भी कर सकते होंगे, तो भी नहीं कर पाएंगे, वोकिन बुद्द्धे के बस की बाती नहीं है तरक के बस की बाती नहीं है, और बताने वाले बात भी नहीं है, कैसे बताएंगे, कभी मैं आपको अगर भरूनात की इच्छा हुई तो उनके दर्शन का उनके प्राकट का बुद्दान चलो करूँगा, कैसे मुझे उनके दर्शन हुए, कैसे उन्हें आश्रवाद दिया कैसे प्राकट हुए, कितना महिनत लगी, कितने निमों को पालन करते हुए चले, कितना गुरूं को हम साधते हुए चले, गुरूं की आदेश का पालन करते हुए चले, क्या-क्या हुआ, उसके पश्चात ही मुझे वो दर्शन हुए, और वो दर्शन मुझे जब हुए, त देता है। उससे पहले तो उसके भूत प्रेदगण आके अपने उपस्तिती दर्ज कराके सादकों को भटका के भरमा के गुरु दोहिं लड़ा के गुरु भाईयों में दूश करवा के साधना से भटका देते हैं और मुझे रहता है माया में अपसी प्रकार से क्यों है जैसे अन्त रत्मों से जड़त उनका पुरे महल था और किस काल से किस काल तत्त था वो भी उनना बताया वहां पुरु ने जे कुछ गुप्त पुस्तकों का द्रश्य दिखाया कि यह हमारी कुछ पुस्तके हैं यह पि उसमें सास्क्रम भी नहीं थी हिंदी नहीं थी को प्रेकल भाषा नहीं थी वहां पर तरंज़ थी उसमें उस प्रश्टों में तरंज़ थी और उसको पढ़ने के लिए सिर्फ आपकी जो भावदशा है और इश्ट करपा है वह होनी चाहिए तो और भी उससे कहा कि आप एक प्रश्ट पढ़िये इसका तो अज़र पहत हो उसको साभज पष्टों में बेताल से सम्मन्दित बेताल के लोग से सम्मन्दित वहां कबसे है क्या है तब तक रहेगा शिवजी ने क्या करा भैरवी ने क्या करा यह सही चीजिए उसमें एक बाहर में मैंने सिर्फ पहले पन्ने से ही पकड़के पूरी किताब पढ़ डाली और उने मुझे तरफ आखे चोड़ी करके देखा कि तुम बहुत तेज हो प्रश्ट से ही तुम ने पूरी किताब पढ़ ली और मुझे जो वहां पे और भी पुस्तिके थी उनकी मोटाई इत और मैं वहां के और भी कई सरेद्रश दिखाए यह जो घटना थी बहुत ही एक छोटे से क्षण की ठीक घटना ऐसा नहीं तरह मुझे दरसों घुमाया वहां पर एक सारी चीज़े घुमा दे क्योंकि हमारा समय हमारा काल उस लोक के काल से बहुत विप्रीत है यहां पर जि साल के हो जाते हैं उस लोक में या अलग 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 होती है हम जिस स्पीट से सौ साल के हो गए उस स्पीट से अगर हम काउंट करेंगे तो वह पांचे साल के ही होते हैं और उनकी उम्र भी जादा होते हैं अलंत काल तक होते हैं और हमारे आप जैसे ही लोग हमारे आप जैसे ही लोग अपने पुल्ण को संचित करते हुए अपनी साधना को आले बढ़ाते हुए अपने उन्ध को आले बढ़ाते हुए अपनी चीतना को अलिवेट करते हुए प जद्यू के प्रांत तक ऐसे लोकों में स्थान मिलता है और अगर साधक अपने अपने समय काल के और अपने अपने लोक के पर लोगों में अगर फसता है तो उसी पे ही फसा रहता है यानि कि अगर आप इस प्रत्वी लोक में अनमत प्रूले बना है आप उसमे फसे रहेगे बहुत सारे श्र्षे फसे रहते हैं, आते हैं साधना के लिए, लेकिन करना लगते हैं, पोलिटिक्स मुकारण क्या है, कि उनकी उद्रदय उस्तों उतनी ख्या है, वो गुरु की उद्रदया गे साथ तरदया में बठाकर चले नहीं पारा है, और मैब में जाके गुरु को द दिख रहा है तो उसको मांना चाहे कि उसके बीतर ही दोश है वरिंदा कैसे दिख सकता था कि यह हरव्क्ति के अपने प्वंतर हैं उसे साथी चलना होता है उसी वजह से कि पिना प्छो की तरफ हो थे और वहां में भोगता है, उसी लोक में, उसी पेतालोक में, उसी यक्ष लोक में, उसी प्रेत लोक में भी कुछ ऐसे चेतना होती हैं, जो जागरत होती हैं, जो समझदा होती हैं, वहां पर भी अपनी ध्यान, धारण, समाधी, इत्यादी, इश्वर, गयान, भजन, जो लगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो जरुत इसको सब्सक्राइब करें और अपने में तुनों के साथ शेयर करें जैश्री काल भायरो तो इसी प्रकार की अलग-अलग सुन्दर लोकों में उसका पदारपन होता है और महां भूगता है उसी लोक में उसी पेताल लोक में उसी प्रेत लोक में भी कुछ ऐसे चितना होती है जो जाजरत होती हैं जो समझदार होती हैं वहां पर भी अपने ध्यान, धारण, समाधी, इश्वर, गयन, भजन में लगे रहते हैं ताकि उनका वो इस्तर और उपर भलता चला जाए वो चले जाएं उपर जयारगंज हैं वो चले जाएं उपर सिद्धाश्रम वो चले जाएं उपर काले की गोत में इस प्रकार से यात्रा अनंत समय से अनंत के लिए हो रही है। इसलिए जब विवश्णाओं बोलते हैं हरी अनंत हरी कथा अनंत अनंत बार बार क्यों आ रहा है। यह अनत इसलिए आ रहा है कि उन्होंने देख लिया है, यह सब ड्रामा है, आप जितना प्रयास कर लेजिए, आप यहीं रहेंगे जहाँ पे हैं, जिस दिन आप प्रयास करना बंद कर देंगे, समर्पन इस अस्तित्रुक हो जाएंगे, आपकी गति स्वधा हो जाएगे. कुंटलनी का जो प्रोसेस है, लगे हुए मंतर जायब करने विध्यानतर वो ऑटमेटिक ही अपने आप खेलने के लिए तैयार है, नाचुरल है, लेकिन हमें चाहिए, हमने धेशा ही किताबे पढ़ ली हैं, और उसमें हमने प्रेमिरत हासिर कर लिए, और हमने स्वभी सही स अंदेश है, कि आप पढ़ना वंद करते हैं, करप्या करना शुद करते हैं, और अपने जो मन के ब्रहम हैं, उनसे दूर होके, और उस आनद्य में अपने मन को मारने का प्रयास करें, अगर मन ही इतना अच्छा है, तो फिर साधना उतरने के आवश्यक्ता नहीं है, आपको मुझे अपना शरीर खिला-खिलासा लगा, जैसे एक नयव शरीर फूल सा गया है, तो उनसा खिल सा गया, जैसे एक पुश्ट को खिल जाता है, कली से, उसमें सुगंद चूटने लेगी, और सुगंदो जी थी, वो मदिरा की सुगंद थी, रोंब रोंब से एक अजीव द थोड़ा सा पुश्ट जागा, तो मेरे चारों तरफ पुश्ट पर गिरा हुए थी, और जिस वरक्ष पे मैं टीक लगा के बैठा था, जो गिर चुका था पहले, वो वैसे कब ऐसे ही खड़ा हुआ था, और उस पर धेल सारे पुश्ट पर धेल सारे, धेल सारे, और अचा गार होगे होगे आजा, तो नदिल लंबिय थी, नदियल गृवा नहीं कर सकता था तैर की पार, पिदल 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 दूर जाना होता था, दूर जाके फेल महां से फुल से जाना होता था, तो अचानक से पथर त्यादी सब्धीर सีड एचानक से क्या हुआ, criticisms पीश्ट और जैसे धक्कास आया और मैंने अपने आपको देखा कि मैं किरने वाला हूँ तो देखा मैंने अपने गुरू के सामने पड़ा हूँ मैं। तो ये क्या हो गया। ये ठीक वही हुआ जैसा मेरे गुरू ने कहा था। मुझे भेजने से पहले मेरी गुर्ण ने बुला था कि यही साधना करो, यह सिद्ध है, बस कुछ जोर की जरूरत है, पहले कि मैं साधना कर तुक अधाल की तिक्षिकरन हुआ था, आई थे, बहुत विशाल अगनी सुरूप में भी आय थे, नीचे रूप में भी आय थे और मेरी गुर्ण ने मुझे बुला कि कैसे आये वहां से यहां, मैंने मुझे पता नहीं चला, कि तुमने देखा नहीं, मैंने देखो, मैंने देखा तुम पता चला कि वह वेताल जो सिद्ध हुआ है, उन्होंने ही जटका देके मुझे यहां बठा दिया, ऐसे वेताल अनंत क साधना को अगर ले जाते हैं इस और इस साधना के मैंने बार में बहुत प्रयूग करे कि जब तक मैंने सारी साधनाओं को तिलाचली नहीं देती थी छोड़ महीं दिया था सरजिक नहीं कर दिया था कि मुझे आवश्यक्ता नहीं थी तोकि एक बहुत बड़ी शक्ति का अभास मेरे छेतना में था इसके माध्धम से मैंने बहुत सारे लोगों के कश्ट भी दूर करे और मैंने क्या करेब अपने आप होए मुझे तो कुछ भी नहीं पता है लोग आते थे अपने अपस्वधा उनका कार हो जाता था वो सब इश्वर की मर्जी है गुरु महाराज की मर्जी है मुख्य रूप से तंत्र में गुरु ही आपको आगे लेके जाते हैं सारी शक्तियां पीछे रह जाती है अंत्यम लाद भी गुरु ही मारता है उस अंदकार में उस अज्याद में उस परकाश को देखने के लिए तो बेर आप सभी से निवेदन होगा कि अगधी आप अंत्र के शेत्र में आगे बढ़ना चाहते हैं तुटे तरीक से समर्पित होके आगे बढ़िए क्योंकि समर्पण ही एक मात्र कुर्ण जी है इसके अलबह कुछ भी नहीं आप के हाथ कुछ नहीं लगेगा क्योंकि यदि आप अभी समर्पित नहीं हो पा रहे हैं तो आज में पाएंगे यदि आपको अभी गुरु में दोश दिख रहा है, आप जितना रो लेजिए कि मेरे को शायद इस समय महावीर मिल जाते हैं, रो लेजिए उनके फोटो को याद करके, शायद उनको याद करके कुछ आप फुरा से बहाना और कर लेंगे, फुरा से पीछे और हट जाएंगे, अपने में को नहीं देख पाएंगे, लेकिन होता यही है कि जब हम फोटो में देखते हैं, तो हम अपने हिसाब से उसको एड़्जेस्ट कर लेते हैं, तो काश अगर इस समय महावीर जी होते, बुद्दा होते, तो मैं इनके चरण पगड़ के मुक्त हो चुका होता है, न सादकों को लगता है, कि अगर मैं ही सब कुछ कर सकता हूं, मैं ही शिब जी गुरु मार सकता हूं, तो आप मेरे पास क्यों मेसेज कर रहे हैं, आप किसी गुरु के पास मेसेज क्यों कर रहे हैं, संदेश क्यों भेज रहे हैं, कि मैं क्या करूं, अगर शिब जी ही आपने किताने तेज है इतना त्याग है इतना समरपन है आप 걸िये हैं विल्कुल उत्तर देंगे दवर्ण ना करдеण हो कि नए उत्तर नहीं देंगे आप न लेंगे अपने लेखने बहल तो लाईए कि नेती नेम को पालम करके चलना सीखिए, समर्पण करिए, जानिया, विराग्य जानिया, आप कहां जानेगे, आपने जान लिया है किताब पढ़के, और उसको प्रदर्शित करना है आपको, तो ऐसे सभी लोग जो इस परकार से सोचते हैं, वो थोड़ा सा इस पर मन्थन करें, कि क्या वाकई हुए, मैंने जोड़े नेने लिये हैं, अपने बीते गर्षों में, मुझे कुछ प्राप्त भी हुआ है कि नहीं हुआ है, क्या मेरी चेतना में उत्तान हुआ है कि नहीं आपके गुरू हुआ, उनके प्रती पूल में समर्पल बनाय रखें, जो भी आपकी सादा है, उसके प्रती आप बिल्कुल विश्ठा वान रहें, लियमों का पारान करते हुए चलें, ये तंत्र छेतर है कि समय आपको पागल कर दें, मेरे बहुत सारे ऐसे जानकार है, समझ के चलें, एक एक कदम आपको उपर भी लिजा सकता है, भात नीचे भी गिरा सकता है, गुरू की दुर्ष्टी सकते रहती है, कहां कौन क्या कर सब पता होता है, इसलिए गुरू को समर्पित होते हुए, जिष्ट को समर्पित होते हुए, अपने नियमों का पालान करत ताकि अगर आप हलके फुलके होंगे, तो आपके जेब में एक आद भूत परित आ ही जाएगा, हलके फुलके होंगे, और फुब सकर तेज होगा, आपके प्रिक्षाएं के बहुत होंगे, ये आप मान के चलिए, परिदे से, अर्थ से हर तरीक सित्वा जाएगा, लेकिन चीज में दमने बैठा पड़ा है उसमें फसा रखें उस पर दंडा मारता है तो बिल बिलाता है कि अरे दंडा मार रहे हैं तो गुरू की बुराई करना शुरू कर देगा लोगों से जैसे साधना पत को लानलच का पत बना दिया है तो मैंने इस साधना करी मेरे शिष्ट को एतने करोड की लोटरी लग गए अब एक को लोटरी लगी वह भी जूट लेकिन सारी दोयां में फैल गया और सारी दोयां अपना जमीन पीच रही है अपना मेकान पीच रही है कि गु रहा होगा, किसी को opportunity मिल गई होगी, और उसने उसी समय पे साधना से सम्मंदित अनभाव बे डाल दिया होगे, रहा होगा, विटार पांच के साथ हो जातागा, मैं यह नहीं करते हैं कि साधना असे नहीं होगा, होगा, लेकिन हर किसी के साथ होगा, ऐसा नहीं है, भोग लो या तो साधना कर लो, तब कर लो बंदी है मुझे पैसे को मंद्र दे दीज़ें जो कली मेरे पास पैसा देता है कैसे इस तड़किन एंगुआ है कोई हमें दस दिन के लिए जो है को बचनबर्द शक्ती दे दीज़ें जिसने अपनी जान जोग्रम में डालके शक्तियां हासिल करी हैं, वो तुम्हारी इतनी क्षमता है, तुम्हारी आत्मा के इतने तफोगल है तुम्हारे अंदर कि कोई छूटा सा भूत प्रेट में देखके डर जाओगे। बात करो के शक्ति की, फट के हाथ में आ जाएगी अगर छोटा सा भूत प्रेट बेगर सामने प्रतेक्ष हो जाओगे। इतना भायाना गुरूप होता है और इतना भायाना गुर्जा होती है, गुरूप तो छोड़े दो। आप इस मेरे वीडियो को इस परिकार से संझें कि जो मैने अपना अन्भा बताया है उसको आत्मसाथ करें और जो भी मैने ग्यांग की बाते बताई हैं उसको आप अपने जीवन में उतारें तभी इस वीडियो को सुनने का अर्थ है औरना बागी बहुत सारी वीडियो आप ये कष्टों को दूर करें, आनुंते, मुक्ति दें, अपनी साधना करने के लिए मैं प्रेरित करें, मैं आपको भी प्रेरित करता हूँ भगवान भहरव की साधना करें, वारा एक संस्था है, जहां भहरव दीक्षत देता हूँ, आप चुड़िए अपना साधना को दिया रहे हिए, सदयव, जै श्री कालगारप, उस सबकी रोंक्ते खड़े होगा उसको देखते ही, उसका प्रेयोग है मंतर के साथ, वह जब मैं साधकों को देता हूँ, तो उस मंतर के साथ प्रेयोग में बताता हूँ, कि आप उस दंड को पकड़के, स्रीज भहर दंड ह ऐसे तीन बार उस मंत्र का उच्चारान करके अगर आप अपने तीन बार उसे स्थान पर ठोक दिया तो समझ लीजिए 20, 20, 50, 50, 100, 100 किलोमेटर दूर तक उसके उच्चारान से और उस ठोक से पढ़ने वाली चोट उस धर्ति के भीतर ही नहीं उपर के भी शक्तियों को सफाय कर देते हैं